जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra series में आज हम मानव मस्तिष्क साथ में तंत्रिका तंत्र के बारे में बताएंगे और बताएंगे BPSC दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है। सबसे पहले आप हमारा प्लान समझिए, आपको एवरीडे तीन वीडियो अवेलेबल करवाते हैं, जिसमें पहला वीडियो गाइड वीडियो, जिसमें क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा एनालिसिस करके बताते हैं। और ये सबसे स्मार्ट तरीका है पढ़ने का। यदि आप चाहते हैं सड़सठवीं BPSC निकालना तो आपको क्वेश्चन और सिलेबस का एनालिसिस करना होगा, या यदि आप करने में सक्षम नहीं हैं तो आपको हमारा वीडियो देखना होगा। यदि आप नहीं देखते हैं तो कहीं ना कहीं गलती करते हैं, जिसके वजह से आप एग्जाम में पीछे रह जाएंगे, क्योंकि अब कंपटीशन उतना आसान नहीं रहा। इसके बाद सेकेंड वीडियो जो देते हैं वो है test video. Test video topic wise provide करवाते हैं। टॉपिक वाइज प्रोवाइड करवाने की वजह से आपको हर वो छोटे छोटी कमी, आपका कौन सा टॉपिक बहुत अच्छा है, कौन सा टॉपिक बहुत ख़राब है, जो ख़राब है आप समझ पाएंगे। जैसे कि हमारे चेहरे पे कुछ लगा हुआ है या आपके चेहरे पे कुछ लगा हुआ है तो कैसे देखेंगे? बिना आईना के पास जाए हुए देख सकते हैं क्या? नहीं ना। तो उसके लिए आपको क्या सामने में आईना चाहिए। तो ठीक उसी प्रकार से यदि आपको कोई भी टॉपिक कमज़ोर है तो इसको आप पता चलने के लिए आपको दो आइडिया है, या तो आप ग्रुप डिस्कशन कीजिए, ग्रुप में जाके उससे बात कीजिए तो उससे पता चलेगा, या नहीं तो टेस्ट दीजिए। तो यदि आप ग्रुप में सक्षम नहीं है तो आप टेस्ट भी दे सकते हैं, क्योंकि टेस्ट देने से आपको और भी फायदा होगा, एग्जाम व्यू से तैयार हो पाएंगे। और थर्ड वीडियो जो प्रोवाइड करवाते हैं वो है एक्सप्लेनेशन वीडियो। आपको इतना पढ़ने के बाद भी कहीं कुछ कमी महसूस होता है, लगता है कि कुछ कमी है, नहीं समझ पा रहे हैं सही से, तो आप एक्सप्लेनेशन वीडियो देखिए, क्योंकि एक्सप्लेनेशन वीडियो में टेस्ट का तो हम एनालिसिस करके बताते ही हैं, साथ में आपको एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताते हैं जो एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप एक्सप्लेनेशन वीडियो भी देखना ना भूलें। आपके लिए तीनों वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आप सभी वीडियो को देखते रहिए और अपने पढ़ाई को देर न करते हुए टॉपिक प्रारंभ करते हैं। मानव मस्तिष्क। मानव मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र में आपको क्या पढ़ना है, तो तंत्रिका तंत्र सबसे पहले समझिए। तंत्रिका तंत्र क्या काम करता है कि आपके शरीर का ही मस्तिष्क जो सूचना तैयार करते हैं, या आपके मस्तिष्क में जो सूचना होता है, हर एक सूचना को शरीर के हर भाग, जैसे कि हम हाथ ऊपर उठाएं, इसका सूचना मस्तिष्क दिया कि हाथ ऊपर उठाइए। जैसे कि आप चले, जैसे ये चले तो इसका संकेत कौन दे रहा है? मानव मस्तिष्क दे रहा है। मस्तिष्क सूचना देता है, क्योंकि आपको हम पीछे बताए थे ऐच्छिक और अनैच्छिक बल, तो वो आपका ऐच्छिक बल के अंतर्गत आते हैं। तो वो तो सब आप यदि आप पीछे नहीं देखें तो आप पीछे का वीडियो देखिए। जैसे कि सिंपल बात आप समझिए कि आपका भैया दिल्ली में है, आप उसके पास क्या करना, पॉकेट से फ़ोन निकालते हैं और फ़ोन करते हैं। तो क्या फ़ोन यहाँ से फ़ोन करते हैं तो डायरेक्ट वहाँ आवाज़ चले जाता है क्या? नहीं ना, उसको क्या होता है, टावर होता है, टावर से फिर वायर सिस्टम है, वायर से फिर दिल्ली का टावर के पास जाता है, फिर दिल्ली के पास टावर से फिर सिग्नल पकड़ के उसके मोबाइल में कनेक्ट होता है। तो कहीं ना कहीं तार तो जुड़ा हुआ है। तो इसी प्रकार से हमारे शरीर में भी हर जगह एक तार सा, महीन सा तार पूरा हुआ जुड़ा हुआ है, हर पूरा शरीर के हर भाग में कोरिलेट है। और क्या करता है मस्तिष्क उसी को क्या करता है, सूचना देता है। आप जिसको जिस भाग से काम लेना है मस्तिष्क को, उस भाग को सूचना देता है और वो भाग एक्टिव हो जाता है। तो ये तो समझ गए। अब मस्तिष्क का भी डिवाइड कर दिया गया है। मस्तिष्क मस्तिष्क को सही तरीका से समझने के लिए वैज्ञानिकों ने मस्तिष्क को तीन भागों में डिवाइड कर दिया है। अग्रभाग मतलब अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पीछे का भाग मतलब निचली मस्तिष्क। अब अग्र मस्तिष्क को भी और सही से समझने के लिए उसको भी तीन भागों में डिवाइड कर दिया है, सेरिब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। अब सेरिब्रम क्या होता है कि आप कोई भी चीज़ पढ़ें या कहीं कोई चीज़ सुने और वो आपको याद है, तो वो सब चिंतन करना, सोचना, समझना, डिसीजन लेना, ये जितना भी वर्क होता है वो सेरिब्रम करता है। आप कोई भी चीज़ को याद कर पा रहे हैं बहुत दिन तक, वो सेरिब्रम। जैसे कि कोई किसी को आप किसी चीज़, कोई चीज़ बता रहे, कोई स्टूडेंट ही होता है, आज याद किया और कल भूल गया, मतलब उसका सेरिब्रम कमज़ोर हो गया। तो जो भी चीज़ याद करना ये सब जो होता है वो सेरिब्रम का काम है। फिर इसके बाद होता है थैलेमस। थैलेमस जो होता है वो आपको जैसे कि ऐसे चोट लगा, इसका एहसास कौन है, थैलेमस हो मतलब ठंडी, जैसे बर्फ़ को टच किए तो ठंडा महसूस हुआ ना, वो ठंडा का एहसास कर रहा है, वो थैलेमस होता है। ठंडा, गर्म और दर्द, इस सब का जो एहसास कराता है वो थैलेमस कराता है। एक होता है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस आपको भूख, प्यास, तापमान नियंत्रण, जैसे कि आपके शरीर का टेम्परेचर बढ़ रहा है तो उसको नियंत्रण करने का काम हाइपोथैलेमस करेगा। साथ में ही प्यार, घृणा, नफरत, ये सब जो पैदा होता है वो हाइपोथैलेमस के अंतर्गत आता है। मतलब डिपार्टमेंट बांट दिया, तीन डिपार्टमेंट। अब किसी को देखें, अब अब कोई लड़का ही होता है, किसी लड़की को देखा और उसे अट्रैक्शन, उसके प्रति अट्रैक्शन हो गया, तो क्या कहता है, अरे हमको तो उससे प्यार हो गया। अरे प्यार, उसे अट्रैक्शन को प्यार नहीं कहता है, प्यार अलग चीज़ होता है। प्यार एक फीलिंग होता है। यदि किसी से प्यार हो गया तो उसके बारे में गलत नहीं सोच सकता है, लेकिन अट्रैक्शन हो गया तो उसे वो होता है कि उस, उसके प्रति भावना, मतलब उससे उसे कुछ पाने की इच्छा होना। तो इसीलिए लड़का सबको एक सजेस्ट करते हैं कि आप कोई भी लड़की को छः सेकेंड से ज़्यादा ना देखें, क्योंकि छः सेकेंड से ज़्यादा देखने की वजह से आपका हाइपोथैलेमस एक्टिव होगा और उसके प्रति अट्रैक्शन पैदा हो जाएगा। अच्छा है कि इससे बचने के लिए आप क्या कीजिए, एक को देखने से अच्छा दो चार को देख लीजिए, जिससे कि आपको नयन सुख भी मिल जाए और आपका हाइपोथैलेमस भी एक्टिव ना हो और आप इस परेशानी में भी ना पड़े। यदि आप रिजल्ट लेना चाहते हैं तो, रिजल्ट नहीं लेना चाहते हैं तो, तो आप पे इच्छा, आप पे छोड़ देते हैं। इसके बाद होता है मध, मध भाग। मध्य भाग का भी दो भाग में डिवाइड किया गया और इसके बाद होता है पृष्ठ भाग, उसका भी दो भाग में डिवाइड किया गया। वो सबको आप पढ़ लीजिएगा। हम एक बता दिए कि आप इस तरीका से पढ़ सकते हैं। और यहाँ से क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाता है, मस्तिष्क में जो क्वेश्चन पूछा है इसका उपयोग से, हिपोथैलेमस का क्या क्या उपयोग है यहाँ से पूछता है, थैलेमस का क्या उपयोग है और सेरिब्रम का क्या उपयोग है। मतलब मस्तिष्क का जितना भी भाग होता है उसका उपयोग, वो कौन सा कार्य कर रहे हैं वो कार्य से क्वेश्चन पूछता है। तो ये तो आप समझ गए। मानव मस्तिष्क के बाद होता है रीढ़ की हड्डी, ये देखते हैं ये स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड में, कॉर्ड में जो है बीच खोखला होता है, जैसे कि आप बता रहे हैं क्या होता है, देखिएगा अब शहर में आप तो सब शहर से परिचित है। शहर में तार बिछाने के लिए क्या करता है, एक पाइप लाइन डाल देता है, उस पाइप में तार घुसा देते हैं दस। आपके घर में वायरिंग हुआ ना बिजली, देखिए यदि आपको पांच जगह बल्ब पहुंचाना है तो मेन एक बोर्ड होता है, वहाँ से पांच जगह पहुंचा दिया जाता है। तो समझ लीजिए कि मस्तिष्क को सूचना पहुंचाने के लिए जो तंत्रिका तंत्र होते हैं वो मेरुदंड रीढ़ की हड्डी से पूरा शरीर तक पहुंचाया गया है। मतलब कि वो सुरक्षित रहना चाहिए तभी तो केवल पहुंच पाएगा। एक बात बताइए, आप बिजली का वायरिंग को तार पाइप के अंदर क्यों डालते हैं? सुरक्षित के लिए, सुरक्षा के लिए। तो शरीर में भी जो तंत्रिका तंत्र को हर जगह किया गया है वो फिनिशिंग किया गया है कि जिससे कि सूचना सही से पहुंच सके। मानव तंत्र आप पढ़ रहे हैं तो मानव तंत्र में उपयोग से क्वेश्चन पूछिए, मतलब biology में उपयोग ही सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है। तो आप उपयोग को बहुत गहनतापूर्वक पढ़िए, यह टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ से एक मार्क आता है। आ, ऐसा नहीं है कि ये टॉपिक इस साल आया तो अगले साल आएगा ही, डिफरेंट आता पूछता है, लेकिन एक मार्क पूछता है। जब भी पूछता है तो एक मार्क पूछता है, किसी किसी साल दो मार्क पूछता है, नहीं तो एवरेज तक एक मार्क पूछता है। तो इसीलिए आप उसको बेहतर से तैयारी करते रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।